जो इंसान दिन के 24 गंटों से अपने शरीर को एक गंटा एक गंटा ना दे सके उसे मर जाना चाहिए खिलियो से चुनू से ही मेरा मानना है कि अपनी अच्छी सेहत के जिम्मेदार हम लोग खुद हैं जो इंसान दिन के 24 गंटे मैं ये बात पहले मिं दोह आ चुका हम फिर दोह आएं जो इंसान दिन के चौँष गंटों में से अपने शरीर को एक गंटा एक गंटा ना दे सके उसे मर जाना चाहिए कि लिए से इस एक गंटे में आप चाहे जो एनी फॉर्म आप लोग कर लो जो आपको पसंद जाये जिम चले जाओ एक गंटे कर लो यार रनिंग कर लो साइक्लिंग कर लो योगा कर लो जूम्बा कर लो crossfit कर लो या something like as simple as walking कर लो कुछ भी करो या लेकिन करो अगर कुछ नहीं करोगे तो मरोगे अब बात करते हैं सबसे important चीज जो है exercise के साथ उसके hand to hand जाता है वो सही diet maintain रखना आज बी आपको बताओं फिल्म की shooting पर रोज जाता हु लेकिन घर का खाना लेकर जाता हूं घर का डबा लेकर जाता हूं कभी कभी heroin बोलती है या कोय और भोलता तो घर से डंबा लेकर आदा हूं है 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 Oh मैं घर से ही डंबा लेकर А다 बूछ जिए भी याद है आप लोगों हो कि मैं कि मेरे पास इतने पैसे नहीं थे गर से मतलब नहीं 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 लापाता कभी कभी कुछ तो मैं प料 कि क्या करता था शे केले खरीदे तक उस वक्ट पच्पन पैसे में आते थे छे पच्पन या साथ पैसे में केले खरीद के खा लेता है यह कोई चहीलो उसके अंदर कोई गंदगी नहीं होती है आप उपर का हिस्सा काट के खाड़ो अरे यार, discipline maintain रखना हमारे हाथों में है, और इसमें कोई rocket science नहीं है, घर की दाल, रोटी, सबजी, और थोड़ा बहुत घी, जो कई-कई लोगों को लगता है कि यार, बड़ा ही cholesterol है, नहीं भाई, असली घी, उसमें थोड़ा डालो, और देखो, वारे नियारे हो जाएंगे, बोन्स के अंदर ताकत आती है, कोई भी डॉक्टर को पूछ लो, so guys, say yes to घर का खाना, exercise की बात होगे, लेकि आराम करना भी, सबसे बड़िया exercise आराम भी होता है, चार गेंटे या पांच गेंटे, नहीं, आपको आपके बोड़ी सई फंक्शन करने के लिए, आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आराम और वो है आठ गेंटा, आठ गेंटे की नींद आएगी, आपका शरीर आपको बहुत साथ देगा है, चाहे वो कसरत में हो, काम में हो, दिमाग हो, आफिस में, आपको बहुत साथ देगा, और दूसरी बात, ओफिस से घर पहुँचो तो productive benaida disconnect to reconnect with yourself and your family